हम इस वक्त नहदा में पहुंचे हैं और यहां आपको दिखाना चाह रहे हैं कि और साथ ही बिजली विभाग को दिखाना चाह रहे हैं, वो इस बात को, इस वीडियो को और इस खबर को ज़रूर देखें। उन लोगों के लिए खास है क्योंकि यहाँ नहदा की जो जनता है, नहदा के जो लोग हैं, यहाँ रहने वाले लोग हैं, क्योंकि नहदा का एक मुख्य रास्ता भी है। मुख्य रास्ते के ऊपर छः फुट से सात फुट की हाइट पर, ऊंचाई पर लाइन है, हैवी लाइन है, लोगों की जान के लिए खतरा बना हुआ है, लेकिन अभी तक जूं तक नहीं रेंग रही है बिजली विभाग की। आखिर क्यों? आप लोग कब इसको सही करेंगे, ये सवाल है आपसे, क्यों नहीं कर रहे हैं? मुझे तो ये लग रहा है कि जिस तरह इस लाइन की हालात, जो जर्जर ये लाइन हुआ है, कहीं ना कहीं जब यहाँ बिजली पहुँचाई गई थी सन सैंतालीस में, तो तभी इसको उन्नीस सौ सैंतालीस में ही इसको लगाया गया होगा और तब की ही ये लाइन है। और उसके बाद तो बिजली विभाग पूरी तरह से अपनी गहरी नींद में सोया है और उनको ना तो लोगों की जान की परवाह है। लोगों को यहाँ कई बार हादसे से बड़े-बड़े हादसे हो गए हैं, एक व्यक्ति की यहाँ जान जा चुकी है, एक युवा की जान जा चुकी है, तो लोगों की जान की भी कोई परवाह नहीं है, कोई उनको चिंता इस बात की नहीं है कि यहाँ जो लोग रह रहे हैं, जो रह रहे हैं लोग, उनको क्या होगा। और अभी भी इससे पहले भी हम आपको एक लाइन, एक वीडियो दिखाए हैं, उसमें छः फुट की ये हाइट पर है, जो कि ग्यारह हज़ार वोल्टेज की लाइट है। यहाँ ये लोग जो गांव के लोग रहते हैं उनसे जानते हैं कि अब कब की ये लाइन है। मुझे तो लग रहा है कि कम से कम सन सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस की लाइन है, बहुत पहले की लाइन है। बाबा
भाई सन सत्तर की लाइन है ये।
अच्छा अच्छा।
सन सत्तर में जो सरकार ने लाइन खींची ही, जब से आज तक कोई ना तार हट लगा इसमें, ना कोई लाइन बदली गई, ना लट्ठा लगा।
हम्म। अच्छा।
यहाँ जितने भी हादसे हुए, कई इतनी तो भैंसें मर गई, कड़बी के गाड़ियाँ जल जाती हैं। जो गाड़ी में हम कड़बी या भूस भर के लाते हैं, आग लग जाती है उनमें, ये जल जाती हैं। और एक लड़का जवान दो साल पहले यहाँ इसी लाइन से दो दो साल पहले एक लड़का जवान लड़का हमारा मारा गया।
हम्म। बिल्कुल।
तब भी सरकार से काफ़ी कहन सुनन की, दरखास्तें भी दी, लेकिन विभाग ने कहा कि भाई हाँ इसको हटाएंगे, बदलेंगे। आज तक किसी ने कोई सुनाई नहीं की। भाई हम तो सरकार से यही गुजारिश करें कि भाई ये लाइन ये सुरक्षित रास्ते से निकाल दे और ये पब्लिक का बचाव हो जाए।
आपके यहाँ नेता वेता आते हैं?
नेता आते हैं, सब झूठ बोल के चले जाते हैं। यहाँ इलियास से भी काफ़ी कह लिया, रईसा खान रहे थे उनसे काफ़ी कह लिया, पहले सकरुल्ला रहा था, सकरुल्ला से भी काफ़ी कहा, किसी ने इसकी परवाह ही नहीं की आज तक।
और बिजली विभाग को कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा।
कोई फर्क नहीं पड़ता बिजली विभाग को।
तो बिल विल आप लोग दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं?
आज बिल देते हैं, बराबर बिल देते हैं बिजली का हम। बिजली वाले कभी हाँ मीटर लगा हुआ, सबके मीटर लगा हुआ यहाँ।
अच्छा, मीटर वीटर है सबके घर में? मीटर। अच्छा, देखिए बिजली भी दे रहे हैं, बिजली बिल दे रहे हैं, मीटर लगवाए हुए हैं, लेकिन बिजली विभाग को उनकी चिंता नहीं है। हाँ बाबा, लाइन आपकी है बहुत नीचे में।
बाबा ने बताया, उसके साथ और भी यहाँ लोग हैं, उनसे जानेंगे। भाई गांव का मसला है और बड़ा मसला है, गांव का नहीं पूरे क्षेत्र का है। मेरा यहाँ के जो नेता हैं, क्षेत्रीय नेता हैं, उनको भी एक संदेश है कि आप लोग भी इस पर ध्यान दीजिए, आप लोग भी प्रशासन को बताइए कि हमारे यहाँ कितनी बड़ी बड़ी समस्याएं इससे हो रही हैं, लोगों की जान तक जा रही है, लेकिन किसी को कोई परवाह नहीं है। और जो यहाँ अब तक हादसे हो चुके हैं उनके जिम्मेदार कौन है, और जो अगर यहाँ हो सकता है घटना घट सकती है उसका जिम्मेदार कौन होगा?
हो जाए तो बढ़िया लाइन ना
आपका परेशानी नहीं है
भाई साहब तो हर आदमी खतरा।
परेशानी की ना।
जी? जी बिल्कुल, ये रखिए।
भाई साहब यहाँ हर आदमी लो खतरा है, लाइन चेंज करवा दे बस।
अच्छा देखो, हम करवाने वाले नहीं, हम बात को रखने वाले हैं।
और ये हमारे सेठ है या तो
आप लोग बताएंगे अपनी समस्या को जब भी हम आगे रखेंगे।
हाँ बता तो दे अपन अपन ने देख रहे जी।
जी सब लोग एक दूसरे को ही बताते रहना। इसी मुझे लगता है कि यहाँ जो गांव के लोग हैं इनको खुद को ही समस्या नहीं लग रही है, ये लोग ही अपनी बात को नहीं रख रहे हैं। जी
बहुत समस्या है यार भाई साहब।
हाँ जी, समस्या है तो आप लोग बताइए ना।
आप आप उनसे बात कर रहे हो जो इस मोहल्ले के ही नहीं है।
आप
भाई साहब ये बहुत पुरानी लाइन है।
ये ये मोहल्ले का नहीं, पूरे गांव का है, पूरे क्षेत्र की समस्या है।
गांव गांव का जी समस्या तो यहाँ रहने वालों को है ना, हमको समस्या है सर ये कम से कम सन सत्तर की लाइन है और हर वक्त इस पे खतरा मंडरा रहा है। बच्चा भी आ सकता, बड़ा भी आ सकता है, ये कभी भी टूट सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल, हमको भी दिख रहा है, हमको भी बिल्कुल।
सर हमने तो कई बार बिजली विभाग से इसकी शिकायत की है, कोई सुनवाई सर कोई सुनवाई नहीं हो रही।
तो बिजली विभाग सुनवाई नहीं कर रहा है। अच्छा
कई बार शिकायत की है इसकी।
हम्म, तो अब आप चाहते हैं कि ये हो जाए?
सर हम इसको ये चाहते हैं कि ये दो दिन में ही बदल जाए, इससे 24 घंटा खतरा है, ये कभी भी टूट सकती है। आप दिखाओ ना इसको कितनी जगह से जोड़ रखी है, कई बार टूट भी चुकी है।
अच्छा,
इससे एक तो जानवर भी मर गया इससे।
भैंस वैस मरी है।
हाँ
अच्छा, और एक लड़के की भी जान गई है इसमें।
नहीं जान तो नहीं गई उसमें। हाँ वो बड़ी लाइन थी वो।
अच्छा अच्छा, हाँ, यानी कि बिजली के तार आपके गांव में जर्जर तार है इस वजह से।
ये अभी ये लाइन बच रही है ये। हाँ जी, और एक ये बड़ी लाइन है, इसको दिखाना भाई साहब।
हम्म, हम ये दिखा दिए, हम दिखा दिए, देख लिए वो हम।
लाइन है जी, इसके नीचे भी इसके नीचे भी राहिश हो रही है सर, ये भी हटनी चाहिए हमारी लाइन।
आप आप बताइए बस। अच्छा
इसके गांव के ऊपर से थी वो तो हट गई जब वो लड़का मरा था, यहाँ तक छोड़ दी उन्होंने, और यहाँ से आगे भी ये हटनी चाहिए ये लाइन सर।
अच्छा, यानी कि जब हादसा हुआ तभी यहाँ प्रशासन ने उसको चेंज किया।
हाँ हाँ जी, यहाँ तक।
देखिए बिजली विभाग के लोग जो हैं वो चाहते हैं कि कुछ हो, आखिर क्यों हो? आप लोग क्या चाहते हैं कि जिस तरह पहले हादसा हुआ तब आप लोगों ने चेंज की, अब अगर कोई हादसा होगा तब क्या इसको चेंज करेंगे? ये होने की उम्मीद में बैठे हैं आप लोग। क्या आप लोग ये नहीं जान रहे हैं कि इसमें कितना खतरा है लोगों के लिए? यहाँ घर परिवार जो रह रहे हैं उनकी जान पर खतरा मंडरा रहा है। क्या है यार, आप लोग भी समझिए इस बात को, देखिए लोगों की जान के मत खेलिए। आप लोगों के पास ये जिम्मेदारी बनती है। आप लोग देखिए पूरे गांव में, पूरे क्षेत्र में आप लोगों के जो बिजली विभाग के लोग हैं, जिनकी यहाँ पर ड्यूटी है या फिर यूं कहें जिस क्षेत्र में ये लगता है, वो लोग यहाँ आकर देखें, गांव के लोगों की समस्या को सुने। या ये लोग बिजली बिल भर रहे हैं ना इन लोगों की जेब से, तो इनका लाइन चेंज क्यों नहीं हो रहा है? आप लोग इनकी लाइन को चेंज करें और इन लोगों को दिलासा ही ना दें, इन लोगों की इस समस्या का सुलझारा करें, इस समस्या को निपटाएं, नहीं तो यहाँ कोई बड़ा हादसा हो सकता है। आप लोग समझिए, इनके बच्चों को भी जानिए, इनके परिवार के लोगों को जानिए जो अब तक इस लाइन की वजह से या फिर यूँ कहें कि बिजली की वजह से एक बच्चे को खो चुके हैं और कई बड़े हादसे हो चुके हैं। तो बन रहे आप हमारे साथ इसी तरह की खबरों के लिए DTV News पर। धन्यवाद।